rim defence academy की अनुभवी टीम के साथ अपनी तैयारी को बेहतर बनाने के लिए अभी डाउनलोड करें प्ले स्टोर से rim defence academy ऐप। नमस्कार, rim defence academy के यूट्यूब चैनल पर मैं Ranveer Chaudhary, retired assistant commandant CRPF, आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज अपन बात करेंगे rajasthan police sub inspector की तैयारी करने वाले बच्चों के लिए। तो 2021 वाले बैच के जो बच्चे इंतजार करेंगे अभी रिजल्ट का, उसके लिए भी मैं बात करूंगा कि रिजल्ट आपका कब डिक्लेयर होगा, आगे उसमें क्या-क्या प्रोसेस होगा, मेडिकल कब होगा, डॉक्यूमेंट कब जमा होंगे, कितना उसमें टाइम लगेगा, आपकी ज्वाइनिंग कब तक आएगी, ट्रेनिंग कहाँ होगी, इन सारी चीज़ों के बारे में भी बात करूंगा। और साथ में जो पिछले 2016 वाली वैकेंसी थी जो कंप्लीट हो चुकी है, पूरी हो चुकी है, उससे हम ये सारी चीज़ सीखेंगे कि कितनी वेटिंग लिस्ट निकलती है, कैसे कैसे सिलेक्शन का पूरा प्रोसेस चलता है। तो जो बच्चे पहली बार चैनल पे हैं, जो बच्चे मुझे पहली बार सुन रहे हैं, वो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं डिफेंस की कोई भी तैयारी करने के लिए। और जो नियमित स्टूडेंट है वो भी इसको पूरा देखिए, जिससे आपके मन के भी कई डाउट्स क्लियर हो सके। साथ में इस वीडियो के अंत में मैं आपको ये भी बताने की कोशिश करूंगा कि नई वैकेंसी कब तक आ सकती है जिसका आप इंतजार कर रहे हो, और आपको तैयारी कैसे करनी है। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि अभी जो 2016 की जो कंप्लीट वैकेंसी हुई है उसकी पूरी तुलना हम 2021 के साथ करेंगे, और इस तुलना से आपको बहुत सी चीजें सीखने को मिलेंगी। कितने बच्चे फॉर्म अप्लाई करते हैं, कि एग्जाम में कितना टाइम मिलता है, उसके बाद में रिजल्ट कब कब आता है, कैसे मेरिट बनती है, ये सब चीजें हम साथ साथ तुलनात्मक अध्ययन करेंगे दोनों का। तो सबसे पहले 2016 की वैकेंसी थी और इसमें नोटिफिकेशन जो आउट हुआ है वो 5/10/2016 को हुआ है। 4 लाख लोगों ने आवेदन किया है। इसी तरह से 2021 की जो वैकेंसी थी उसमें वो 3 फरवरी 2021 को आउट हुई थी और उसमें 8 लाख बच्चों ने आवेदन किया। इसके बाद पोस्ट थी जो 2016 के अंदर 511 पोस्ट के लिए थी और 2021 की जो वैकेंसी थी वो आठ सौ उनसाठ पोस्ट की थी, 859। अब जो नई वैकेंसी जो 2023 में अगर आती है तो वो लगभग 500 से 800 पदों के बीच में हो सकती है। अब इसके बाद एग्जाम की जो डेट थी वो 7 अक्टूबर 2018 थी। 2016 के लिए 1,90,000 लोगों ने एग्जाम में हिस्सा लिया और ये जो 2021 में थी 13, 14, 15 सितंबर 2021 को 4 लाख लोगों ने हिस्सा लिया रिटन एग्जाम के अंदर। रिजल्ट्स जो डिक्लेयर हुआ 2016 की वैकेंसी का वो 26/8/2019 को 11,346 बच्चों को पास किया गया। और ये जो संख्या होती है ये 20 गुना बच्चों को पास किया जाता है। जितने बच्चे रिटन एग्जाम में हिस्सा लेते हैं उनमें दोनों पेपर में कुल मिला के 40% से ऊपर और प्रत्येक पेपर में 36% मार्क्स अंक लाने वाले बच्चों में से 20 गुना बच्चों की एक मेरिट लिस्ट बनाई जाती है और उससे 11,346 बच्चों को फिजिकल के लिए कॉल किया जाता है। यहाँ ये जो डेट थी वो 24/12/2021 को रिजल्ट डिक्लेयर किया गया और ये आठ पोस्ट के लिए बीस हजार लगभग बच्चों को शामिल किया गया, फिजिकल के लिए क्वालिफाई किया गया। ये जो प्रक्रिया है 2021 वाली वो बहुत फास्ट चल रही है। यहाँ 21 में वैकेंसी है, 21 में एग्जाम है और 21 में ही रिजल्ट आ गया। एक साल में कंप्लीट तीनों चीज हो गई। और इस तरफ देखें तो 16 में वैकेंसी है, 18 में एग्जाम लगी है और 19 में रिजल्ट आया है, यानी कि 3 साल लग गई। तो ये डिपेंड करता है हर वैकेंसी के ऊपर जरूरत के अनुसार। इसके बाद फिजिकल जो होता है वो तेईस नौ उन्नीस से शुरू होता है, आठ नौ हजार बच्चे इसमें शामिल होते हैं। इधर जो फिजिकल होता है वो 12 फरवरी से लेके 18 फरवरी तक शामिल होता है और इसके अंदर ये बीस हजार में से लगभग चौदह हजार बच्चे हैं जो फिजिकल में शामिल होते हैं, बाकी लोग शामिल नहीं हो पाते हैं। इसके बाद फिजिकल का जो रिजल्ट डिक्लेयर किया गया 2016 वाली वैकेंसी के लिए 8 जनवरी 2020 को 1926 बच्चों को क्वालिफाई किया गया। और ये जो फिजिकल का जो रिजल्ट डिक्लेयर होता है इसमें एक मेरिट बनाई जाती है। 100 नंबर का फिजिकल होता है जिसमें 50 नंबर लाने अनिवार्य होते हैं, 3 इवेंट होते हैं, कोई से भी 2 इवेंट में भी आप 50 नंबर लाते हो तो आप पास में शामिल होते हो। रिटन एग्जाम 400 नंबर का, 100 नंबर का फिजिकल, 500 में से एक मेरिट बनती है और लगभग 3 गुना बच्चों को इंटरव्यू के लिए शामिल किया जाता है, उसको बोलते हैं फिजिकल का रिजल्ट। तो इसमें 1926 बच्चों को इंटरव्यू के लिए कॉल किया गया 8/1/2020 को। इसी तरफ 11 अप्रैल 2022 को 3291 बच्चों का इंटरव्यू के लिए कॉल होना निश्चित हुआ, लगभग 3300 बच्चों का। अब इसके बाद इंटरव्यू जो होते हैं वो 2016 वाली वैकेंसी में 8 जुलाई 2020 से लेके 27 अगस्त 2020 तक लगभग डेढ़ महीने चलते इंटरव्यू लगातार थे। और इधर जो इंटरव्यू है ये 23 जनवरी 2023 से शुरू होके 29/5/2023 तक, अर्थात नौवां और आखिरी चरण अभी इंटरव्यू का चल रहा है। और ये 29/5 को आपके इंटरव्यू कंप्लीट हो जाएंगे 2021 वाली वैकेंसी के। अब इसके बाद में क्या होगा ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इसके लिए हमें यहां से सारी चीजें समझनी पड़ेंगी कि आगे क्या-क्या होने वाला है, जिससे जो बच्चे रिजल्ट का इंतजार करेंगे अभी उनको भी ये चीज सारी चीज समझ में आ जाएगी कि अब क्या-क्या होगा। तो देखिए यहां से अपन देखते हैं कि रिजल्ट आरपीएससी ने डिक्लेयर किया, इंटरव्यू खत्म हुआ 27/8 को और ये जो रिजल्ट है वो 1 सितंबर 2020 को 1834 बच्चों की एक लिस्ट जारी की कि ये रैंक के अनुसार हर कैटेगरी को उसमें शामिल करते हुए एक लिस्ट रिजल्ट के तौर पे निकलेगी और वो सिर्फ रिजल्ट होगा आपके फेल या पास का, कि आप इंटरव्यू में फेल हुए हैं या पास हुए हैं। उन्नीस सौ 26 बच्चों ने इंटरव्यू दिया, 1834 बच्चों का रिजल्ट आया। इसका मतलब है कि कुछ बच्चे हैं जो इंटरव्यू में फेल भी होते हैं, जिनको मिनिमम मार्क्स अगर नहीं मिलते तो उस कंडीशन में उनको फेल भी किया जाता है। 1834 की एक लिस्ट तीन दिन बाद में डिक्लेयर की गई है। यहां भी उनतीस के बाद में कभी भी रिजल्ट डिक्लेयर किया जा सकता है, सेम डे उसी दिन रात को किया जा सकता है, एक दिन बाद, दो दिन बाद, तीन दिन बाद, दस दिन बाद, कितना भी समय लग सकता है, ये उस अधिकारी पे डिपेंड करता है जिसको ये डिसाइड करना है। तो इसके लिए आपको बस इंतजार ही करना पड़ेगा इंटरव्यू खत्म होने के बाद में, डेट कोई निश्चित नहीं है। और इसमें जो तीन हजार दो सौ इक्यानवे जो बच्चे इंटरव्यू देंगे, इनमें से कुछ बच्चे हैं जो इंटरव्यू में फेल भी होंगे, जिनको मिनिमम मार्क्स नहीं मिलेंगे, और बाकी बच्चों की एक सीनियरिटी वाइज एक लिस्ट आएगी और आरपीएससी वो लिस्ट भेजती है पुलिस हेडक्वार्टर के पास। जयपुर आएगी, अजमेर से वो लिस्ट, और यहां आने के बाद में उस पर क्या होता है, वो पीएचक्यू को जो फर्स्ट रिजल्ट निकालता है वो 21/10/2020 को निकालता है 494 कैंडिडेट्स का। यानी ये क्या करता है, पुलिस हेडक्वार्टर 1 सितंबर को रिजल्ट आने के बाद 21 अक्टूबर तक, यानी लगभग एक महीना और 20 दिन लग गए पुलिस हेडक्वार्टर को एक लिस्ट निकालने में कि इतने बच्चों को मेडिकल करवाया जाना है। और उनमें चार सौ चौरानवे बच्चों को शामिल किया गया। 511 पोस्ट थी, लेकिन उससे भी कम बच्चों की पहली लिस्ट निकली। और ये कम बच्चे क्यों होते हैं? ये कम बच्चे इसलिए लिए जाते हैं कि कुछ बच्चों का रिजल्ट है वो रोका हुआ होता है न्यायालय के कारण, कुछ बच्चों को बाद में उसका डिसीजन आना होता है, इसलिए उनके लिए सीटें खाली रखनी पड़ती हैं। तो 6 और 11 17 सीटें उनके लिए खाली रख के और टोटल चार सौ चौरानवे बच्चों का मेडिकल करवाया गया। मेडिकल जो होता है वो जयपुर में होता है, सरकारी हॉस्पिटल में होता है। जितने गवर्नमेंट हॉस्पिटल हैं जयपुर में, पांच छह जगह अलग अलग जगह डिवाइड किया जाता है, पच्चीस पच्चीस तीस तीस पचास पचास हॉस्पिटल की कैपेसिटी के अनुसार अलग अलग ग्रुप्स में अलग अलग दिन में मेडिकल होते हैं। और मेडिकल बिल्कुल नॉर्मल होता है, उसके लिए आपको टेंशन करने की जरूरत नहीं है। मेडिकल के लिए आप मेरा दूसरा कोई वीडियो देख सकते हैं जिसमें हर चीज मैंने बताई है कि फिजिकल कैसे होता है, रिटर्न कैसे होता है, मेडिकल कैसे होता है, सब चीजें के अलग अलग वीडियोज आपको मिल जाएंगे। यहां मैं आपको बता दूं कि चार सौ चौरानवे का मेडिकल होगा, उसके बाद में जो बच्चे मेडिकल में पास होते हैं उनके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जमा होंगे, पुलिस वेरिफिकेशन होगा और उसके बाद में उनका ज्वाइनिंग का एक ऑर्डर निकलेगा और पुलिस एकेडमी जयपुर शास्त्री नगर में ज्वाइनिंग होती है सारे ही बच्चों की। अब इसके बाद बेटा जो सेकंड लिस्ट है वो तीन आठ दो हजार इक्कीस को आठ बच्चों की निकली है वेटिंग लिस्ट। ये किस वजह से निकलती है? जो बच्चे ज्वाइन नहीं करते हैं, जो कोर्ट के जो ऑर्डर आ जाते हैं उनकी वजह से ये प्रोसेस चलता है आगे आगे। आठ बच्चों की तीन आठ इक्कीस को निकली है दूसरी लिस्ट, थर्ड लिस्ट निकली है तीस नौ दो हजार इक्कीस को तीस बच्चों की, और फोर्थ लिस्ट निकली है अट्ठाईस बारह दो हजार इक्कीस को सात बच्चों की। इस तरह अब तक चार लिस्ट इसकी निकल चुकी है वेटिंग लिस्ट। तो अब हमें यहां से यह चीज समझनी है कि इसका रिजल्ट डिक्लेयर होगा उनतीस मई के बाद में, कभी भी हो सकता है, उनतीस को हो सकता है, तीस इकतीस एक दो, कभी भी आपका रिजल्ट डिक्लेयर होगा, पुलिस हेडक्वार्टर को एक लिस्ट आएगी आपकी, उसमें सारे जो पास बच्चे होंगे इंटरव्यू में उनका नाम होगा, आरपीएससी की साइट पे आप उसको देख सकते हो। उससे आपको अपनी सिर्फ रैंक पता चलेगी कि टोटल जो बच्चे पास हुए हैं, जो तीन हजार दो सौ इक्यानवे में से मान लीजिए कि तीन हजार एक सौ कुछ बच्चे पास होते हैं, उनकी एक रैंक आएगी कि आपका कौन सी मेरिट क्रमांक पर आपका नंबर है, और वहां से फिर आपको पुलिस हेडक्वार्टर से अलग से एक रिजल्ट आएगा। एक महीने बाद आ सकता है, पंद्रह दिन बाद आ सकता है, डेढ़ महीने बाद, दो महीने बाद आ सकता है। उस लिस्ट के अनुसार आपको मेडिकल के लिए कॉल किया जाएगा। जिन बच्चों का रैंक में पहले नंबर होगा उनका पहले नंबर आएगा, जो बाद में होगा कैटेगरी वाइज रिजर्वेशन के अनुसार ध्यान रखा जाता है, और वो काम आरपीएससी का नहीं है, पुलिस हेडक्वार्टर का है। तो वहां से जो लिस्ट आएंगी उसके अनुसार मेडिकल करवाया जाएगा। मेडिकल होने के बाद में फिर आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, पुलिस वेरिफिकेशन और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स जमा होंगे। वो सारी कार्रवाई होने के बाद फिर आपका रिजल्ट ये फाइनल होगा, आपका ज्वाइनिंग का ऑर्डर। अगर मैं थोड़ा सा अंदाजा आपको बताऊं कि कितना समय इसमें लग सकता है, तो लगभग मानिए कि जून में आपका ये रिजल्ट आएगा। इसके बाद में जुलाई जुलाई का टाइम लग सकता है, अगस्त में आपके पहली मेडिकल की लिस्ट आएगी, उसके बाद में एक महीना डेढ़ महीना इसमें लगेगा और अक्टूबर में आपके पहले बैच की ज्वाइनिंग आ सकती है। अगर सब कुछ ठीक रहता है तो दिवाली से पहले पहले ज्वाइनिंग आ सकती है। अगर फिर भी आपको कोई डाउट रह गया है इससे संबंधित तो आप कमेंट कर सकते हो इस वीडियो के नीचे, यूट्यूब पर आप कमेंट कर सकते हो। साथ में जो अकेडमी का एक नंबर आपको दिख रहा है, इस नंबर के ऊपर भी आप मैसेज कर सकते हो व्हाट्सएप पे, जिससे आपको और जानकारी चाहिए। जिन बच्चों को तैयारी करने का प्लान करना है, सब इंस्पेक्टर अगर बनना है तो वो rim defence academy में तीन तरह से हमारे साथ तैयारी कर सकते हैं। सबसे पहले अगर आपको ऑफलाइन तैयारी करनी है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं, नए बैचेज लगातार चल रहे हैं, हॉस्टल फैसिलिटी है गर्ल्स एंड बॉयज दोनों के लिए, और जयपुर आके भी आप तैयारी कर सकते हो। जो बच्चे जयपुर का खर्चा वहन नहीं कर सकते उनको एप्लीकेशन डाउनलोड करना है प्ले स्टोर से rim defence academy, और एक मामूली सी फीस में आप वहां से जाके भी हमारे साथ पूरा कोर्स आप कंप्लीट तैयारी कर सकते हैं, जिसमें दोनों तरह के बैचेज हैं, रिकॉर्ड किए हुआ बैच भी है और अभी एक बैच लाइव क्लासें भी शुरू होने वाली है। तो अगर आप इंटरेस्ट रखते हैं लाइव क्लास के लिए तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं और जानकारी के लिए, जिसमें ये मेरा नंबर आप जरूर संभाल के रखिए जब तक आप सब इंस्पेक्टर बन नहीं जाते हैं। और किसी भी तरह की जानकारी चाहिए आपको तो आप इस नंबर के ऊपर आप मेरे से व्हाट्सएप पे मैसेज करके कोई भी जानकारी ले सकते हैं। कॉल नहीं करना है, व्हाट्सएप मैसेज आप कर सकते हैं कोई भी एक्स्ट्रा जानकारी के लिए। और अगर आप यूट्यूब पे तैयारी करना चाहते हैं हमारे साथ तो अपना जो क्लासेज वाला दूसरा चैनल है RIM Classes Online, वो आप सब्सक्राइब रखिए और उसके ऊपर आपके लिए क्लासें भी बहुत जल्दी दोबारा से शुरू होने वाली है। पहले की भी सारी क्लासें आप देख सकते हो और इस तरह से अपनी तैयारी को और अच्छा बना सकते हो। अब लास्ट जानकारी आपके लिए कि वैकेंसी कब तक आ सकती है, तो बेटा बहुत जल्दी वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। समय की कोई लिमिट नहीं है, कितना समय और लग सकता है, ये जब वैकेंसी आएगी उसी दिन पता चलेगा, उससे पहले किसी को भी पता नहीं रहता है। और इसके लिए जो सब इंस्पेक्टर की वैकेंसी है, ये काफी पद खाली चल रहे हैं। जिस तरह से अपराध बढ़ रहे हैं, जिस तरह जनसंख्या बढ़ रही है, जिस तरह से सब इंस्पेक्टर की पोस्ट बढ़ रही है, उसके अनुसार इसे बहुत जल्दी निकालना आवश्यक है। जो एक लाख सरकारी पदों की घोषणा जो की है गवर्नमेंट ने, उनमें भी ये शामिल है। तो बहुत ही जल्दी आपको ये खुशखबरी कभी भी मिल सकती है। थैंक यू, जय हिंद।